दोस्तो आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ युरोप के e-residency पाने के तरीके के बारे में जहां दोस्तो आप भी युरोप के e-residency बन सकते हैं और वो भी मात्र चार documents के साथ आपको कौन से चार documents की जरुद पढ़ने वाली है दोस्तो आपको कैसे इस e-residency के से वो country है दोस्तो इस्टोनिया जो की बहुत popular country है बहुत खूबसूरत country है चोटा सा देश है दोस्तो 14-15 लाक रहते हैं मात्र और इस्टोनिया को जो है दोस्तो most digital country कहा जाता है दुनिया भर में तो आप सोच सकते हैं दोस्तो जो दुनिया की सबसे digital country है वो e-residency तो देगी आप अगर आपको इस्टोनिया का visa मिलता है तो आपको ही पता होगा की इस्टोनिया जो है Sh här interかな countries का हिससा है जिसमें और 28 country आती है दोस्तो तो आि अगर इस्टोनिया जाते हैं तो बाकी के दोस्तो आसानी से ठीक है साथ ही इस्टोनिया जो है फिल्लेंड जैसी कंट्रीज के साथ बॉर्डर शेयर करती है तो आप अगर इस्टोनिया पहुंचते हैं तो इस्टोनिया के बाद आप बाकी के बड़े यूरोपियन कंट्रीज में भी जा सकते हैं ठीक है एक बार अगर आपको य e-residency के बारे में बताने वाला हूँ और कैसे यह आपके वीजा में आपकी मदद कर सकता है यह बताने वाला हूँ दोस्तो सबसे पहले तो e-residency हम जान लेते हैं दोस्तो कि कैसे आपको apply करना होता है आपको मातर चार documents की जरूत होती है दोस्तो आप अपने घर बैठे जो है e- दूसरा जो document होने वाला दोस्तो वोने वाला आपका passport तीसरा जो document होने वाला दोस्तो वोने वाला है cover letter आपको covering letter में यह mention करना है कि आप इस residence के लिए जो है क्यों eligible है और आपको क्यों select किया जाना चाहिए सारी चीजे ताकि आपके application letter को या फिर cover letter को जो है वहा की authorities पर सके और आपको उस basis पे जज़ कर सके तो वो cover letter आपको लगाना होता है दोस्तो साथ ही आपको एक passport photo लगानी होती है बस यही चार document होते है दोस्तो photo, cv, cover letter और आपका passport ID original ठीक है तो यह आपको लगा करके जो है आपको जमा करना होता है online, online जमा करने के बाद अब process start हो जाता है दो आपके application को check out करने के बाद वो आपके background check वगेरा करती है आपके बारे पता वगेरा करती है अगर उनको लगता है कि नहीं भाई इस बंदे को दिया जा सकता है तो वो आपके application को approve करती है अप्रूव करने के बाद जो है मैं आपको एक और चीज क्लियर कर दूँ कि आप जब application करते हैं दोस्तो तो आपके पास एक option होता है pick up location का तो आपको जो है वहाँ पर pick up location select करना होता है आप जो है अपनी country के embassy को select कर सकते है इस्टोनियन embassy को otherwise आपके country में अगर इस्टोनियन embassy नहीं है तो आप अपने neighboring countries के इस्टोनियन embassy को select कर सकते है as your pick up location क्योंकि जब आपका application approve होता है दोस्तों तो आपको kit भेजी जाती है जैसे कि यह मैंने अभी बता है authority के पास जाएगा authority approve करतेगी approve होने के बाद आपका एक unique card generate किया जाता है दोस्तो card generate करने के बाद kit भेजी जाती है जिसमें आपका card होता है card reader होता है और उसमें और भी details होती है दोस्तों वो सारी चीज़े जो है आपके Estonian embassy में भेजी जाती है और फिर आपको जो है वहाँ जाकर के अपने मतलब इस package को pick करना होता है दोस्तों इसलिए आप से पूछा जाता है कि pick your location ठीक है आपका pick up location क्या होने वाला है कितना process complete होगा दोस्तों उसके बाद आपको Estonian embassy में जाकर के अपने package को pick करना होता है pick करने के लिए अगर आप जा रहे हैं तो याद रखेगा कि आपको अपना original passport ID जो है ले करके जाना है आप ही जा सकते हैं आपके अलावा और कोई नहीं जा सकता है दोस्तों वहाँ पर आपके biometrics वगेरा भी लिए जा सकते हैं तो इसलिए जो है सारी चीज़ों के लिए तयार रहेगा दोस्तों जब एक बार आप अपना वो order pick कर लेते हैं उसके बाद जो है दोस्तों आप अपने घर आ सकते हैं घर आने के बाद जो है दोस्तों pick up के बाद जो है दोस्तों 24 गंटे के अंदर आपका जो है card active हो जाता है उस card के बाद जो है आप अपना e-residency हासिल कर लेते हैं package वगेरा में जो है दोस्तों e-residency पाने के लिए software वगेरा इंस्टॉल करने का तरीका बताया जाता है वो install कर सकते हैं आप बहुत आसानी से मातर आधे घंटे के अंदर आपको e-residency मिल जाएगी दोस्तों ठीक है जब आप सब कुछ कर लेते हैं दोस्तों उसके बाद जो है आप अपनी e-residency के साथ क्या कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ जब आप e-residency बन जाते हैं दोस्तों इस्टोंिया के तो आप जो है इस्टोंिया में बिजनसेस में इन्वेस्ट कर सकते हैं अपनी खुद की company खोल सकते हैं दोस्तों वहाँ पर bank account वगयरा खोल सकते हैं ठीक है यतने सारी आपको छूट मिलने वाली है दोस्तों तो आप अगर इंडिया में बैट करके e-residency ले लेते हैं तो आप जो है इस्टोंिया में business वगयरा open कर सकते हैं दोस्तों अपनी company open कर सकते हैं खुद का अपना एक brand बना सकते हैं अगर आप चाहें तो otherwise आप यह सब नहीं कर रहे हैं तो आप businesses में invest कर सकते हैं आप को सारी जानकारी जो है आपके e-visa जो card आता है दोस्तों उसमें मिल जाएगी ठीक है वहाँ सारी चीज़े आप पढ़ सकते हैं otherwise आप Estonia government की official website पे जाके भी पढ़ सकते हैं बहुत सारी जानकारी आपको मिलेगी दोस्तों जब आप यह सारी चीज़े कर लेते हैं तो इसके बात आपका profile बिल्ड होना तयार हो जाता है दोस्तों जिससे आपको Estonia का visa मिल सकता है बहुत असानी से मैं आपको यह नहीं बोलूँगा कि e-residency ले ली तो आप Estonia जा सकते हैं में इन्वेस्ट करना चालू कर दीजिए आप अपना bank account वगएरा ओपन कर लीजे इस्टोनिया में और आप अराम से कर सकते हैं दोस्तों और उसमें transactions वगएरा जादा चालू कर दीजिए अगर आपके account में आता जाता रहेगा पैसा तो Estonia government देखेगी कि नहीं भाई यह actually मैं interest ले रहा है और इसको जो है वीजा दिया जा सकता है फिर अगर आप जाना चाहते हैं Estonia तो आप जो है वीजा के लिए मतलब अपलाई भी कर सकते हैं दोस्तों वहाँ पर आपको डी वीजा के लिए अपलाई करना होगा टूरिस्ट वीजा के लिए अपलाई मत सिक्यूर कर सकते हैं और वो भी बिना किसी एजेंट के आपको किसी एजेंट की जूरुत नहीं पड़ने वाली है दोस्तों किसी को आपको पांच साथ लाख रुपए नहीं देने हैं अगर आप इतना ही पैसे बाहर मतलब investment में लगाते हैं दोस्तों company वगेरा में लगाते ह हैं तो आपको इस्टोनिया का visa बहुत आसानी से मिलता है और आपको जो है उस company से फाइदा भी मिलेगा ठीक है तो यह चीज़े हुए हमेशा ध्यान में रखिएगा दोस्तों I hope कि आप समझ चुके होंगे कि e-residency के बारे मैं आपको क्यों बताया है अगर समझ चुके हैं दोस्तों तो वेट करना छोड़िए जल्दी से जल्दी जो है documents जिन documents के बारे मैं आपको बताया है उन documents के जरीए अपने e-residency के लिए अपलाई कीजिए अगर आप भी इस्टोनिया जाना चाहते है तो आज के आज ही अपलाई कीजिए दोस्तों ताकि आपको भी एक महीने के दो महीने के अंदर जो है आपका e-residency मिल सके इस्टोनिया का तो दोस्तों यह था हमारा आज का वीडियो आपको यह वीडियो पसंदाया हो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं अग